इस वीडियो में मैं आपको किलास के बारे में बताऊंगा जैसा कि आप जानते हैं कि Python एक Object Oriented Programming है तो ये Objects और किलास पे Base कर रही होती है Python में हर चीज Object है जब भी हम कोई चीज लाइक वेरियेबल या कोई भी चीज हम डिफाइन करते हैं तो Python में उसका Object बनता है किसी भी किलास का जो Property है या कोई Method है वो उसका Object कहलाता है और जो किलास होती है वो Object का Constructor या Blueprint होती है उस किलास से हम कोई भी Object को Instantiate कर सकते हैं किलास को Create करने के लिए किलास का KeyWord यूज किया जाता है जैसा के मैं किलास डिफाइन करता है मैं किलास अब इसके अंदर किलास के अंदर हम उसकी Properties और Method को Define कर सकते हैं कोई भी Variable होता है जो किलास के अंदर वो उसकी Property कहलाती है और Method जो होता है वो Function होता है जिसने कोई Operation करना होता है Like Next यहां तक तो हमारी जो किलास है वो Define हो चुकी है अब हम कोई Object बनाना चाहते हैं तो उसके लिए किलास का Constructor कॉल करना पड़ेगा किलास का Constructor उसी के किलास के Name ही होता है लेकिन उसको हम as a function कॉल करते हैं Like Object My Class हमने किलास का Object क्रियेट कर दिया है अब हम इसके जो प्रॉपर्टी है इसको अक्सेस करना चाहते हैं तो उसके लिए हम प्रॉपर्टी जो के हम अक्सेस करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं हमने पहले किलास क्रियेट की उसके बाद उसका Object बनाया और Object बनाने के बाद हमने उसकी जो प्रॉपर्टी है उसको अक्सेस कर लिया तो जब भी हम कोई Object क्रियेट करते हैं किलास का तो उसका अपना प्रॉपर्टी और मैथड होता है जो के दूसरे Object से सेपरेट होता है तो जब हम किसी भी एक Object के प्रॉपर्टी और मैथड को कॉल करेंगे तो वो दूसरे Object के प्रॉपर्टी और मैथड को इफेक्ट नहीं करेगा इसी तरह हम कोई function define करते हैं झाल तो अब हम चाहते हैं कि हम इस function को access करें उसके लिए same object name and then function name code को run करते हैं तो आप देख सकते हैं जो function के अंदर हमने string लिखी थी वो print हो चुकी है तो इसका मतलब है कि जब भी हम object create करते हैं तो वो class से उसके जो properties और methods हैं उनको borrow कर लेता है और उसके बाद जब हम उसको object को create करते हैं और उसके बाद उसके जो properties और methods को call करते हैं तो वो अलग से ही उनको call कर रहा होता है इसके लिए एक example try करते हैं अब मैं एक object बिनाता हूँ किसी और name से और अब मैं चाहरा हूँ कि इस object के अंदर जो x की value है वो मैं change कर दू हूँ तो object 1 dot x is equal to 5 then I will print this तो आप देख सकते हैं कि जो object 1 है उस max की value 5 हो चुकी है अब हम देखना यह चाहरे हैं कि क्या इस ने object जो पहले हमने बनाया उसकी value को effect किया है या नहीं तो उसके लिए हम object 1 की value को print करवाते हैं तो आप देखें यहां पर जो first हमने object create किया था उसमें x की value 3 थी और जब हमने नय object बनाया उसमें हमने x की value change कर दी लेकिन उसने first object की जो x की value थी उसको effect नहीं गिया तो इसका मतलब है कि जब हम कोई object नाते हैं किसी class का तो वो उसके properties या methods को borrow करता है लेकिन उसकी एक लग से memory में space बन जाती है जब हम एक object की किसी value को change करते हैं तो वो दूसरी object की value के उसी name से होती है उसको effect नहीं करता यह तो थी class की एक simple example लेकिन जब हम real life में practically class create करते हैं तो सबसे पहले हम उस class के अंदर init का function define करते हैं जो के जब हम कोई भी object create कर रहे होते हैं class का तो वो automatically run होता है और जो हमारा object है उसको उसकी properties और methods को instantiate करता है या initialize करता है एक class for example हमने define कर दी कर अब हम इसके अंदर का function define करेंगे इसके अंदर जो self है ये ये point out कर रहा होता है कि ये वाला argument या ये वाली value इस class से belong करती है for example हम इसको दो argument पास करते हैं दो parameters देते हैं मॉर्डर यहां तक हमें class और उसके अंदर जो init function है के properties के साथ define कर दिया है अब मैं चाहूंगा कि इसका एक object create करूँ तो यहां पर मैं जो अपने arguments हैं उनकी value पास करूँगा for example make है अब मैं इनको print करवाता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं के जो हमारा object create हुआ है उसकी जो properties हैं वो print हो चुकी है इसी तरह हम इस class का method डिफाइन करते हैं यहां पर एक चीज देखने वाली है कि जब भी हम कोई property class की call करते हैं तो उसके लिए हम self का keyword उसके साथ यूज करते हैं वो के point out कर रहा हुता है कि यह जो property है यह इस class से belong कर रही है अब हम इस method को call करने जा रहे हैं car1 तो आप देख सकते हैं कि हमने इस तरह से class बनाई और उसके objects को बनाया और जो उसके properties और method को access की है तो जब आप class बना रहे हैं तो उसके अंदर जो method हैं उसके अंदर आप self define करना ना भूलिए क्यूंकि यह कि उस class के जो object होता है जब हम बनाते हैं उसके variable को access करने में help out करता है इसी तरह हम class की property को change भी कर सकते हैं change भी कर सकते हैं और उसे delete भी कर सकते हैं जैसा के car1.model अब हम इसे print करवा के देखते हैं तो आप देख सकते हैं जो class का model है वो city से switch हो गया है इस तरह से हम जो भी object है उसके properties को हम change कर सकते हैं और अगर delete करना हो तो उसके लिए delete car1.model अब अगर हम इसे print करवाते हैं तो ये error generate करेगा क्योंगे हम इसकी properties को delete कर चुके तो आप देख सकते हैं car object has no attribute model पहले इसने print कर दिया है लेकिन बाद में delete हुआ तो इसने error generate कर दिया है इस वीडियो में हमने class उसके object कैसे बनाते हैं इसके बारे में सीखा और इसके लावा self का keyword और उसके जो object के properties को change करना या delete करना उसके बारे में सीखा thank you for watching कर दो इसके बारे में में वे